Hello मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आई होप सो आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे एग्जाम का। एग्जाम बहुत ही जल्द होने वाला है, यानी कि उतना टाइम आप लोगों के पास नहीं है फिलहाल बचा हुआ एग्जाम के लिए। अब मे बी फेब्रुअरी में आपका एग्जाम होगा, तो इस तरीके से आपके पास टाइम उतना ज़्यादा नहीं है। तो पढ़ाई जो है वो आप कंटिन्यू रखिए और अच्छे से आप पढ़ाई कीजिए। आज की क्लास में हम लोग केमिकल कैलकुलेशन पढ़ने वाले हैं और ये केमिकल कैलकुलेशन का 2.0 है। इसका मतलब ये है कि केमिकल कैलकुलेशन के ऊपर वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है, लेकिन जहां तक मुझे समझ आया उस वीडियो को देख करके वो उतने डिटेल्ड वे में वीडियो नहीं था। मगर आप लोगों को थोड़ा डिटेल्ड वे में अभी वीडियो की ज़रूरत है, जिससे कि केमिकल कैलकुलेशन का एक एक कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में अच्छे से फिट हो सके। ओके, तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए केमिकल कैलकुलेशन का 2.0 सीरीज अभी चलेगा, यानी कि केमिकल कैलकुलेशन चैप्टर से रिलेटेड जितना भी कॉन्सेप्ट हो सकता है उन सारे कॉन्सेप्ट को एक एक करके सीखेंगे और जितना भी टाइप का क्वेश्चंस हो सकता है उन सारे टाइप के क्वेश्चंस को मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे करना है। ठीक है, यहाँ पे हम लोग दो तीन क्वेश्चन नहीं बल्कि ढेरों सारा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं और सबके पीछे कैसे ट्रिक इस्तेमाल करना है, क्या कैसे करना है, वो सब कुछ आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। तो अगर इस चैप्टर में यानी कि केमिकल कैलकुलेशन चैप्टर में अच्छा आपको कमांड चाहिए तो इस पूरे सीरीज को फॉलो करना एकदम आपके लिए कंपलसरी है, राइट। करना क्या है भैया इस सीरीज को फॉलो करने के लिए, जस्ट आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो एक दिन गैप करके आपको मिल जाएगा। यानी आज वीडियो आया है तो कल के बाद परसों, परसों आएगा तो फिर उसके बाद एक दिन बाद करके वीडियो एवरीडे आपका केमिकल कैलकुलेशन का आता रहेगा। ओके, तो जस्ट आपको सब्सक्राइब करके रखना है ताकि जब वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और झट से आप वो वीडियो को देख लो। बाय द वे स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। बहुत दिनों से कोई वीडियो नहीं आया यूट्यूब पे, बट आज पूरे जोश के साथ एकदम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और तहलका मचा देते हैं, राइट। तो चैप्टर का नाम है केमिकल कैलकुलेशन। भैया केमिकल से रिलेटेड सारे कैलकुलेशंस को इस चैप्टर में करने वाले हैं। अब वो चाहे आपका केमिकल का कैलकुलेशन में बेसिकली क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा आप समझो सबसे पहले कि दो तीन चीज इस चैप्टर को समझने से पहले आपको पता होना चाहिए। वो चीज क्या है, वो चीज आपका कुछ एलिमेंट्स का नाम आपको याद होना चाहिए। एलिमेंट्स भैया क्या बात कर रहे हो मुझे समझ नहीं आ रहा है। एलिमेंट्स बेसिकली मैं बात कर रहा हूं उस पीरियोडिक टेबल के बारे में। उस पीरियोडिक टेबल में जो आपको 118 एलिमेंट्स दिखते हैं उनमें से कुछ एलिमेंट्स यानी कि एटलीस्ट वन से लेकर 20 तक आपको याद होना चाहिए। उनका सिंबल देखकर आप नाम बता दो, इतना काफी होगा, राइट। ये आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए, तो आप उसको एक बार पढ़ लेना। नहीं पढ़े हो तो आज का यानी कि पहला वीडियो के बाद आप उसको पढ़ लेना, ताकि सेकंड और उसके बाद जो भी हमारा केमिकल कैलकुलेशन वीडियो आए उसमें आप उसको अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओ। तो प्री रिक्विसाइट यानी कि इस चैप्टर को पढ़ने से पहले आप भैया मुझे क्या जानना जरूरी है, तो इस चैप्टर को पढ़ने से पहले सिर्फ वन से लेकर ट्वेंटी तक एटलीस्ट आप पीरियोडिक टेबल में जो एलिमेंट्स है उसको आप याद कर लेना। ओके, क्लियर है यहाँ पे? चलो तो स्टार्ट करते हैं हम लोग ये चैप्टर को सम बेसिक टर्म से, कुछ ऐसा बेसिक टर्म्स जो कि आपको इस चैप्टर में बार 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 देखने को मिलेगा और उसके बारे में आपको शायद नहीं पता हो, पता हो तो थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो, उन सारे कंफ्यूजन को दूर करेंगे और ट्राई करेंगे कि भैया एकदम क्लियर कॉन्सेप्ट हो जाए कि एटम किसको कहते हैं, मॉलिक्यूल किसको कहते हैं, कंपाउंड क्या है, एटॉमिक मास क्या है, मॉलिक्यूलर मास क्या है, एज वेल एज हम लोग रिएक्टेंट किसको कहते हैं, प्रोडक्ट किसको कहते हैं, इन सब चीजों को एक एक करके हम लोग समझना यहाँ पे शुरू करते हैं। मजा आ रहा है भाई सुनकर? हाँ भैया मजा आ रहा है। बेसिक टर्म्स क्लियर रहेगा तभी तो क्वेश्चन बनेगा। एग्जैक्टली सही पकड़े हो, बेसिक टर्म्स अगर सही रहेगा तभी तो क्वेश्चन बनेगा। तो सबसे पहला टर्म जो यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूं या मैं आपको बताने वाला हूं दैट इज एटम। एटम क्या कहेंगे भाई? तो एटम बेसिकली एक टाइप का एलिमेंट से मिलकर बन रहा है एटम, ठीक है। फॉर एन एग्जाम्पल अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे आयरन के बारे में, तो आयरन एटम क्या है? आयरन एटम जो है वो आयरन के एलिमेंट से मिलकर बना है और ये है आयरन का एटम जिसको हम लोग Fe से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा ज्यादा हो गया, मैं एकदम सिंपल सा लेता हूँ हाइड्रोजन एटम, तो हाइड्रोजन एटम H से हम लोग यहाँ पे डिनोट करते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन एटम के बारे में बात करूंगा तो O से डिनोट करते हैं उसको, ओके। हीलियम एटम के बारे में बात करूंगा तो He से डिनोट करते हैं इसको, क्लियर है यहाँ पे, ओके। तो ये आपका हो गया बेसिकली एटम। नेक्स्ट चीज जो यहाँ पे हम लोगों का है दैट इज मॉलिक्यूल। मॉलिक्यूल किसको कहेंगे भैया? तो देखो एक यानी कि दो या दो से ज्यादा एटम से मिलकर जो चीज बन रहा होगा उसको हम लोग मॉलिक्यूल कह रहे होंगे। फॉर एन एग्जाम्पल अगर मैं H के जगह पे H2 लिख दूं तो ये मॉलिक्यूल कहला गया, O के जगह पे अगर O2 लिख देता हूं तो ये मॉलिक्यूल कहला गया, ओके। अगर यहीं पे मैं आपका एक और चीज लिख देता हूं, जैसे कि मैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों को कंबाइन करके चाहता हूं कि वाटर का एक मॉलिक्यूल बनाऊं, तो H2O बन गया, ये हमारा वाटर का मॉलिक्यूल बन गया, ओके। तो इस तरीके से आपको मॉलिक्यूल का मतलब समझ आ गया। अब यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है कि भैया मॉलिक्यूल समझ आ गया बट कंपाउंड क्या है ये बताइए। तो यहाँ पे जो मॉलिक्यूल आपको दिख रहा है H2 है, O2 है, H2O है, इसमें से ये जो H2O आपको यहाँ पे दिख रहा है इसको हम लोग कहते हैं compound as well as molecule भी कहते हैं। लेकिन H2 को हम लोग कंपाउंड नहीं कह सकते हैं, क्यों? क्योंकि वो दो डिफरेंट एटम से मिलकर नहीं बना बल्कि सिमिलर एटम से मिलकर बना है, इसीलिए वो मॉलिक्यूल है लेकिन कंपाउंड नहीं है। तो जितना भी कंपाउंड होगा वो सारा का सारा मॉलिक्यूल तो होगा, लेकिन जितना मॉलिक्यूल है वो कंपाउंड हो ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। तो कंपाउंड के एग्जांपल में H2O हो गया, NaCl हो गया यानी कि सोडियम क्लोराइड, राइट। अच्छा, नाम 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जितना भी क्वेश्चंस करवाऊंगा मैं उसमें आपको अलग अलग नाम सुनने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे आपको मैंने बताया सोडियम क्लोराइड है, ओके। उसी तरीके से आपको जो है वो कैल्शियम कार्बोनेट मिलेगा, पोटेशियम कार्बोनेट मिलेगा, बहुत सारा चीज आपको मिलेगा। तो वो आपको एक बारी क्या करना है, समझना है अच्छे से, ओके।
वो चीज आपको याद रखना होगा तभी आप कर पाओगे। एक और चीज आप ये कर सकते हो कि आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जाओ, आपके बुक में इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री एक चैप्टर है, वहां पे बहुत सारा रिएक्शंस होगा, उन रिएक्शंस को एक बार अच्छे से देख लो। लगभग लगभग 50, मैं कह सकता हूं 70% चांसेस रहता है कि उन्हीं रिएक्शंस में से किसी एक रिएक्शन के ऊपर क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जाकर एक बार रिएक्शन चेक कर लो, आपका काम हो जाएगा। अदरवाइज एक काम और कर सकते हो आप, वो काम क्या है भैया, जो मैंने फर्स्ट बारी वीडियो बनाया था केमिकल कैलकुलेशन पार्ट 1, उसको एक बार आप देख लेना। उसमें मैंने पूरा का पूरा जो है वो बहुत सारे कंपाउंड्स का नाम मैंने आपको बताया था कि ये सारे कंपाउंड्स को आप याद रखना काम आएगा, तो आप उसका एक बार लिस्ट बना सकते हो, ठीक है। Chemical calculation by ConceptEra part 1 आ जाएगा, यूट्यूब पे सर्च करना है आपको, ओके। तो एटम का मतलब तो हमें समझ आ गया और मॉलिक्यूल का मतलब हमें समझ आ गया कि हम लोग दो या दो से ज़्यादा एटम को मिलाकर जब हम लोग बनाएंगे, मिले जाएगा तो उसको हम लोग क्या, जब कंबाइन हो जाएगा तो उसको क्या कहेंगे, मॉलिक्यूल कहेंगे। मॉलिक्यूल में अगर सिमिलर टाइप ऑफ एटम भी मिल सकता है और डिफरेंट टाइप्स ऑफ एटम भी मिल सकता है, जैसे कि यहाँ पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों एटम मिला हुआ है, ठीक है। कंपाउंड में कंपलसरी ये है कि आपका अलग अलग एटम मिलकर बन रहा हो, ठीक है ना। जैसे कि H2 जो है वो कंपाउंड नहीं, H2 molecule है, लेकिन H2O जो है वो कंपाउंड है, क्लियर है। एटॉमिक मास के बारे में अगर मैं बात करूं तो एटॉमिक मास सिंपली ये समझो कि एक एटम का मास को हम लोग एटॉमिक मास कहते हैं। क्या कहते हैं भैया, एक एटम के मास को एटॉमिक मास कहते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल हाइड्रोजन का जो एटॉमिक मास होता है वो होता है 1, तो ये हो गया atomic mass of hydrogen. Oxygen का जो एटॉमिक मास होता है वो होता है 16, तो ये हो गया आपका एटॉमिक मास ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है ना। इस तरीके से आपको जानना रहेगा, इस तरीके से आपको याद करना तो नहीं पड़ेगा एटॉमिक मास। क्यों नहीं याद करना पड़ेगा भैया, इसलिए बिकॉज जब क्वेश्चन आपको दिया रहेगा तो उसमें ब्रैकेट में आपको एटॉमिक मास उस एलिमेंट का दिया हुआ रहेगा ऑलरेडी, ठीक है, उसको आपको टेंशन नहीं लेना है। मॉलिक्यूलर मास बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मॉलिक्यूलर मास का मतलब सिंपली समझो मॉलिक्यूल का मास, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं कि O2 का मॉलिक्यूलर मास कितना है, तो आपको पता है कि ऑक्सीजन एलिमेंट जो है वो 16 ग्राम होता है, ठीक है। और यहाँ पे दो ऑक्सीजन एलिमेंट है, इसका मतलब कितना हो गया भाई, दो ऑक्सीजन एटम यहाँ पे जुड़ा हुआ है तो कितना हो गया, 16 और 16 32 हो गया। तो ये हो गया इसका मॉलिक्यूलर मास, ओके। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम लोग मॉलिक्यूलर मास ये भी समझ सकते हो कि किसी भी मॉलिक्यूल का एक मोल में जितना मास होगा उसको हम लोग मॉलिक्यूलर मास कहेंगे। तो 1 मोल ऑफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल का कितना मास होता है, 32 ग्राम होता है, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम लोग बात करें भैया H2O का कितना होगा, तो सिंपली ना कैलकुलेशन करना है। हाइड्रोजन का कितना होता है एक, यहां पे मैंने लिखा H is equals to 1, तो दो हाइड्रोजन है तो हो गया 2, और यहाँ पे एक ऑक्सीजन है और ऑक्सीजन का होता है 16, तो 16 प्लस 2 कितना हो गया 18। सिंपल यहाँ पे 18 ग्राम होगा, यानी कि 1 मोल ऑफ H2O का कितना वेट होगा, 1 मोल ऑफ H2O का मॉलिक्यूलर मास कितना होगा भाई, तो आपका मॉलिक्यूलर मास का मतलब ही हो गया कि 1 मोल ऑफ पर्टिकुलर मॉलिक्यूल, कोई भी एक मॉलिक्यूल का 1 मोल का जो वेट होता है उसको हम लोग मॉलिक्यूलर मास कहते हैं, ठीक है।
भैया टू मोल ऑफ O2 कैसे लिखाएगा, तो जस्ट ये O2 लिखा हुआ है ना, इसके सामने टू लिख दूंगा तो ये क्या होगा, टू मोल ऑफ O2। इसी के सामने अगर मैं थ्री लिख दूं तो ये हो जाएगा थ्री मोल ऑफ O2। इसी के सामने फोर लिख दूं तो ये हो जाएगा फोर मोल ऑफ O2। बस यही बेसिक्स है, आपको शायद ये चीज समझ आ रहा हो कि ये वन मोल और टू मोल और थ्री मोल कैसे होगा। अगर सामने में कुछ नहीं है that means के वन मोल है, अगर टू लिख रखा है तो टू मोल है, थ्री लिख रखा है थ्री मोल है। एकदम सिंपल सा इस तरीके से आप समझ सकते हो। ओके ओके, यहाँ पे आपको एक रिएक्शन दिख रहा होगा, यानी कि केमिकल इक्वेशन दिख रहा होगा। अब केमिकल इक्वेशन हम लोग किसको कहते हैं, थोड़ा सा ये समझ लेते हैं, राइट, कि भैया केमिकल इक्वेशन हम लोग कहते हैं किसको, थोड़ा सा ये समझा दीजिए मुझे। तो केमिकल इक्वेशन यहाँ पे हम लोग बेसिकली कहने वाले हैं उस इक्वेशन को जिसमें एक केमिकल रिएक्शन हमें पूरा क्लियरली दिख रहा होगा। जैसे कि यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि जो Mg है, Mg किस चीज को क्या, मतलब ये किसका सिंबल है, मैग्नीशियम का, इसीलिए मैंने बोला कि वन से लेकर एटलीस्ट ट्वेंटी तक एटलीस्ट याद कर लो। तो ये मैग्नीशियम है और ये आपको दिख रहा है ऑक्सीजन, ठीक है। तो ये मैग्नीशियम ये ऑक्सीजन जब एक दूसरे के साथ रिएक्ट कर रहा है तो ये एक प्रोडक्ट बना रहा है जिसको हम लोग क्या कह रहे हैं, MgO, यानी कि मैग्नीशियम ऑक्साइड कह रहे हैं, ठीक है। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि ये वाला जो चीज है इसको अपन लोग कहते हैं रिएक्टेंट। क्या कहते हैं भैया इसको, इसको कहते हैं रिएक्टेंट, ये याद रखना। और ये वाला जो चीज है इसको हम लोग कहते हैं प्रोडक्ट, यानी कि बना क्या है वो, ठीक है। तो ये हो गया प्रोडक्ट, ये हो गया रिएक्टेंट, नाम सिर्फ आपको याद रखना है यहाँ पे, ओके। अब दो तीन चीज और हम लोग इसी चीज से सीख सकते हैं, और वो चीज क्या है कि ये जो Mg आपको दिख रहा है, ये Mg, ये Mg क्या है, ये Mg आपका बोल सकता हूं मैं एटम है, ठीक है, ये Mg atom है। वहीं पे O2 क्या है भाई, तो O2 जो है वो क्या है हमारा, सिंपल सा यहां पे लिख सकता हूं मैं, O2 जो है वो है मॉलिक्यूल, ओके, O2 जो है वो है मॉलिक्यूल, ओके। वहीं पे MgO जो है वो क्या है मेरा, तो MgO जो है मेरा वो है कंपाउंड, क्या है, कंपाउंड, ठीक है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको धीरे धीरे सब चीज का आइडिया लग रहा होगा कि एटम क्या है, मॉलिक्यूल क्या है, कंपाउंड क्या है, एटॉमिक मास क्या है, मॉलिक्यूलर मास क्या है, और एक मोल ऑफ समथिंग या दो मोल ऑफ समथिंग या तीन मोल ऑफ समथिंग किसको कहते हैं, वो भी आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। तो फॉर एन एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलूं कि आप अगर कहीं जाते हो और जाकर बोलते हो कि मुझे टू मोल NaCl दे दीजिए, ठीक है, टू मोल NaCl दे दीजिए, या सिंपली अगर मैं टू मोल NaCl को हटाकर यहाँ पे मैं जो अभी मैंने लिखा है वही बताता हूं कि मुझे आप ना एक काम कीजिए टू मोल वाटर दे दीजिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, आप उसको कह रहे हो कि आप मुझे थर्टी सिक्स ग्राम वाटर दे दीजिए, सिंपल सा चीज है, ठीक है। तो टू मोल ऑफ H2O देने का मतलब हुआ कि आप उनसे थर्टी सिक्स ग्राम वाटर मांग रहे हो। अब हर केस में जो है वो वेट अलग अलग होगा। वहीं पे अगर आप किसी से टू मोल O2 जाकर मांग रहे हो, ऑक्सीजन मांग रहे हो अगर टू मोल जाकर, तो इसका मतलब हो गया कि आप उनसे सिक्सटी फोर ग्राम ऑक्सीजन मांग रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे one mole is equals to something gram fixed नहीं है, अलग अलग कंपाउंड, अलग अलग एलिमेंट और अलग अलग मॉलिक्यूल के लिए ये अलग अलग होगा, ठीक है। ये टोटली डिपेंड करेगा कि आप कौन सा मॉलिक्यूल, कौन सा एटम और कौन सा कंपाउंड ले रहे हो, उसी पर डिपेंड करेगा कि one mole of that compound कितना ग्राम आ रहा है। ग्राम कैसे निकालेंगे भैया? सिंपल उसका मॉलिक्यूलर मास निकाल लो, आपको पता चल जाएगा कि वन मोल कितना ग्राम के बराबर होगा। क्लियर है? यहाँ पे थोड़ा सा भी आपको डाउट हो रहा है कहीं पे तो आप एक बार ConceptEra ऐप में जाइए, आप जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। जाने के बाद वहां पे एक आपको फ्री में ऑप्शन मिलेगा चैट विथ मेंटर का, जहां पे आप जाकर फ्री में चैट करके पूछ सकते हैं टीचर से सवाल कि मुझे ये वाला क्वेश्चन समझ नहीं आया, इसका आंसर बताइए, ठीक है। तो जस्ट प्ले स्टोर पे जाइए, ConceptEra वहां पे टाइप कीजिए, आपको ऐप दिख जाएगा, डाउनलोड कीजिए, साइन अप कीजिए। उसके बाद आप वहां पे आस्क डाउट विथ मेंटर पे क्लिक कीजिए और आप वहां से फ्री में एक मेंटर से बैठकर आराम से कभी भी डाउट पूछ सकते हैं, चाहे वो सुबह हो चाहे शाम हो, कभी भी पूछ सकते हैं आप। ओके, मेंटर जब भी आपका अवेलेबल रहेंगे आपको वहां पे आंसर अच्छे से दे देंगे और आपको समझा देंगे, तो आपका डाउट वहां पे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट एक और चीज आप ध्यान देना कि मैं इसको कुछ क्वेश्चंस का सीरीज अभी हम लोगों का चलेगा इस चैप्टर में, ठीक है, कुछ क्वेश्चंस का सीरीज अभी हम लोगों का इस पूरे का पूरा इसमें चलेगा। तो आपके पास अगर कोई यूनिक क्वेश्चन है, आपके पास अगर कोई क्वेश्चन है जो आपसे नहीं बन रहा है, या आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन अगर इंपॉर्टेंट है, ये भैया को देता हूं ताकि बाकी सब बच्चे लोग अगर इसको देखेंगे कि कैसे इसका सोल्यूशन हो रहा है तो उनको भी फायदा होगा, तो वो क्वेश्चन को आप जो है वो ConceptEra ऐप में ही जाकर चैट विथ मेंटर वाले सेक्शन में सेंड कर सकते हैं। वो चैटिंग जब आप कर रहे होंगे वहां पे आपको ऑप्शन होगा पिक सेंड करने का, आप वो क्वेश्चन सेंड कर देना। अगर आपका क्वेश्चन में दम रहेगा तो उस क्वेश्चन को हम लोग अगले क्लास में सॉल्व करेंगे वीडियो के थ्रू, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज जो कि आपको इस चैप्टर को समझने से पहले, पढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए, या सिंपली कहूं इसी चैप्टर का हिस्सा है, और वो क्या है, conservation of mass in chemical reaction, ठीक है। तो ज्यादा यहां पे हम लोग डेप्थ में नहीं जाएंगे, अपने काम से काम रखेंगे। और काम से काम मेरा ये है कि अगर कोई केमिकल रिएक्शन हो रहा है, फॉर एन एग्जाम्पल जो अभी थोड़ी देर पहले हमारा हो रहा था कि मैग्नीशियम जो है वो क्या हो रहा है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है और वो बना रहा है एमजीओ, ओके। इससे पहले कि मैं कुछ और बताऊं आपको, यहां पे आपको थोड़ा सा मैं बैलेंसिंग सिखा देता हूं। यहां पे क्या सिखाऊंगा, बैलेंसिंग सिखाऊंगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। और एक बार इसको थोड़ा सा देख लो कैसे करेंगे भैया बैलेंस, सिंपल सा देखो कैसे करेंगे, बता रहा हूं मैं। यहां पे मैग्नीशियम कितना है, यहां पे मैग्नीशियम वन मोल है, हाँ भैया वन मोल मैग्नीशियम, कुछ नहीं है इसके सामने, मतलब वन है ना, तो वन मोल मैग्नीशियम है, हाँ वन मोल मैग्नीशियम है, ठीक है। यानी कि बेसिकली आपको एक मैग्नीशियम का एक एटम यहां पे दिख रहा है, सिंपल मैं बोलूं तो ये वर्ड है यहां पे, ठीक है। ऑक्सीजन का आपको दो एटम दिख रहा है, लेकिन रिएक्शन के बाद जो हमारा प्रोडक्ट बना, ठीक है, वो प्रोडक्ट में अगर आप देखो तो एक मैग्नीशियम है, बिल्कुल करेक्ट है, एक ही मैग्नीशियम तो हम लोगों ने डाला था भैया, तो एक ही ना बनेगा मैग्नीशियम, बहुत अच्छी बात है।
ऑक्सीजन जो है वो हम लोगों ने दो एटम ऑफ ऑक्सीजन का यूज किया था, लेकिन हमें सिर्फ एक एटम ऑफ ऑक्सीजन मिला है, यानी कि एक एटम यहाँ पे घट रहा है, ठीक है। तो अब बैलेंस करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसके सामने टू लिख देंगे। जैसे ही इसके सामने टू लिखेंगे, यहाँ पे इसका मतलब हो रहा है कि दो मैग्नीशियम का एटम और दो ऑक्सीजन का एटम, लेकिन दो ऑक्सीजन का एटम यहाँ है और इधर भी दो ऑक्सीजन का एटम है, ये तो बैलेंस हो गया, लेकिन मैग्नीशियम का यहाँ पे दो एटम है और यहाँ पे एक ही एटम है, तो अब अंदाजा लगा रहे होगे कि क्या करना होगा, जस्ट यहाँ पे दो लिख देंगे। अब ये बन गया बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन। कैसे, वो देखिए, यहाँ पे दो मैग्नीशियम है, हाँ भैया है, राइट हैंड में जाओ, यहाँ पे भी दो मैग्नीशियम है, हाँ है, यहाँ पे दो ऑक्सीजन है, हाँ है, इधर भी जाओ आपको दिख रहा है दो ऑक्सीजन। ये हो गया हमारा बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन, ठीक है। इसी तरीके से आपको बैलेंस करना रहेगा। ये थोड़ा सा इजी था, प्रैक्टिस करोगे तो आप आराम से, थोड़ा सा टफ भी रहेगा तो कर पाओगे। ओके, तो इक्वेशन है हमारा कि Mg जो है वो रिएक्ट कर रहा है O2 के साथ और हमें दे रहा है MgO। बैलेंस करने पे यहाँ पर टू आएगा और यहाँ पे भी हमारा टू आ जाएगा, तो ये हो गया बैलेंस, ठीक है। अब यहाँ पे समझते हैं कि ये कंजर्वेशन ऑफ मास का क्या फंडा है। ओके, कंजर्वेशन ऑफ मास हमें ये बताता है कि the sum of mass of the reactant, ठीक है, तो रिएक्टेंट के मास का सम, तो sum of mass of reactant, ठीक है, अच्छे से इसको समझो, रिएक्टेंट बराबर होगा किसके, sum of mass of product के। इसके बराबर होगा भैया sum of mass of product के बराबर होगा। सिंपल, यही फंडा आपको लेकर चलना है कि अगर कोई भी केमिकल इक्वेशन है, फॉर एन एग्जांपल अगर A प्लस बी रिएक्ट कर रहा है और रिएक्ट करके मान लेते हैं C प्लस डी बना रहा है, ठीक है, तो इस केस में इन दोनों का जो मास होगा, ठीक है, इन दोनों का जो मास होगा वो एग्जैक्टली बराबर होगा किसके, इन दोनों के मास के सम का, ठीक है। ये है conservation of mass in chemical reaction. भैया क्या सच में ऐसा कुछ होता है क्या, मतलब रिएक्शन होने के बाद मास एग्जैक्टली सेम रहेगा? नहीं, एग्जैक्टली सेम नहीं रहेगा, लेकिन बहुत ही माइन्यूट सा डिफरेंस रहता है, बहुत ही कम, एकदम माइनर सा डिफरेंस रहता है, इतना माइनर सा डिफरेंस रहता है कि हम लोग उसको नेग्लेक्ट कर देते हैं और बोलते हैं कि जितना हम लोगों का रिएक्टेंट था उतना ही हमारा रिजल्ट भी आ रहा है, उतना ही हमारा प्रोडक्ट का भी मास आ रहा है। लेकिन एक्चुअल में अगर देखें तो थोड़ा सा है, कमी है यहाँ पे, लेकिन इतना नहीं है कि उसको यहाँ पे नोटिस किया जा सके, ठीक है। दैट्स वाई क्या करते हैं हम लोग, हम लोग जो है वो यहाँ पे बोलते हैं कि दोनों एग्जैक्टली सेम होगा, ठीक है। बट दिमाग में हमेशा एक बात जरूर रखना है कि प्रैक्टिकली अगर हम लोग करते हैं तो एकदम थोड़ा सा ही नेग्लिजिबल के बराबर ही लेकिन लॉस होता है यहाँ पे, ठीक है। लॉस बहुत सारी चीजों के कारण हो सकता है, ठीक है। चलो, तो ये है conservation of mass in chemical reaction. Always याद रखना है आपको फॉर एन एग्जाम्पल, वापिस से वही एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। यहाँ पे two M G plus O two, ठीक है, ये जाकर क्या बना रहा है, टू एम जी ओ बना रहा है। तो अब अगर हम देखें तो एम जी यानी कि मैग्नीशियम का अगर आप पीरियोडिक टेबल अगर आपके पास अभी है तो उसमें आप देखिए कि मैग्नीशियम का जो आ, क्या कह सकते हो आप एटॉमिक मास है वो कितना है। तो मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ कि एम जी का एटॉमिक मास कितना है। तो एम जी का एटॉमिक मास मुझे दिख रहा है ट्वेंटी फोर है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि टू इंटू ट्वेंटी फोर, क्यों? क्योंकि दो एम जी है, ठीक है, okay, two into twenty four कितना हो गया भैया, तो ये हो गया हमारा अड़तालीस, चौबीस दूना अड़तालीस। दो यहाँ पे हमारा ऑक्सीजन है यानी कि सोलह दूना बत्तीस हो गया, ठीक है। तो बत्तीस एंड प्लस अड़तालीस कितना हो गया हमारा, अस्सी हो गया। यही दिख रहा है ना मुझे, हाँ बिल्कुल। तो बत्तीस और प्लस अड़तालीस हम लोगों का यहाँ पे अस्सी हो गया। चेक करते हैं कि क्या राइट हैंड साइड में भी एग्जैक्ट एट्टी आ रहा है, तो देखते हैं मैग्नीशियम का कितना है, मैग्नीशियम का है ट्वेंटी फोर, ओके, प्लस ऑक्सीजन का कितना है सोलह, ओके। तो सोलह और चौबीस कितना हो रहा है भैया, तो सोलह और चौबीस जो हो रहा है वो मुझे दिख रहा है आपका छः चार दस, दो और एक तीन और एक चार, यानी कि चालीस और मल्टीप्लाइड बाई टू अस्सी, यानी कि इधर भी आपका एट्टी ग्राम आ रहा है और इधर भी आपका एट्टी ग्राम आ रहा है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो conservation of mass in chemical reaction, यानी कि रिएक्शन से पहले जो रिएक्टेंट का मास था, sum of the mass of reactant जो है वो ऑलवेज बराबर होगा जो हमारा प्रोडक्ट आएगा उसके मास के। क्लियर है एकदम अच्छे से? तो ये हम लोगों का आज का पहला क्लास था केमिकल कैलकुलेशन का। इस क्लास से रिलेटेड कोई भी डाउट रह गया, फ्री में जाइए ConceptEra ऐप में जाकर आप पूछिए कि भैया मुझे ये वाला चीज समझ में नहीं आया था, वहां पे आपको मेंटर अवेलेबल है, आपको वहां पे आंसर दे देंगे। ओके, अच्छा, कुछ फ्री क्लासेस भी हमने सी में डाल रखा है ConceptEra ऐप में, तो अगर आप चाहें तो वो क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। वो ज्योग्राफी हिस्ट्री का भी कुछ videos हम लोगों ने फ्री में डाल रखा है, उन्हें देखें। अगर आपको अच्छा लगता है, लगता है कि हाँ भैया इफेक्टिव है, हिस्ट्री ज्योग्राफी भी समझ आ रहा है, बाकी सारा सब्जेक्ट भी अच्छे से समझ आ रहा है जो कि हमने फ्री वीडियो डाल रखा है, तो आप सी प्लस को ज्वाइन कर सकते हैं। उसको ज्वाइन करने के बाद आपको कोई भी ऑफलाइन कोचिंग या कुछ और करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारा का सारा पढ़ाई आपका ConceptEra ऐप से ही हो जाएगा। पूरा माध्यमिक का प्रिपरेशन का बेस्ट प्रिपरेशन का गारंटी हम लोग लेते हैं और आप में इंप्रूवमेंट आएगा ही आएगा, ठीक है। तो आप जाइए पहले जाकर फ्री डेमो videos जो अवेलेबल है ConceptEra ऐप में, उसको आराम से जाकर देखिए, उसके लिए कोई फी नहीं पे करना है। अगर आपको वो अच्छा लगता है और लगता है कि हाँ ये बड़ा मस्त है, इफेक्टिव है और मेरा पढ़ाई जो है इससे इंप्रूव होगा, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं कि क्या करना होगा और कैसे ज्वाइन करना होगा। अदरवाइज आप वहां पे चैट विद मेंटर में जाके वो भी पूछ सकते हैं कि भैया मुझे ज्वाइन करना है, कैसे ज्वाइन करना होगा, ठीक है। बाय द वे कुछ कीजिए या ना कीजिए, केमिकल कैलकुलेशन चैप्टर जो हमने स्टार्ट किया इसको अच्छे से कंप्लीट कीजिएगा ताकि आपका इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं बाकी रहना चाहिए। नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही आएगा, कल के बाद परसों नेक्स्ट वीडियो आ जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास फटाफट से पहुंच जाए, टन से आवाज आना चाहिए और केमिकल कैलकुलेशन पार्ट टू का, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। Thank you.